नमस्कार स्वागत आपका ANB NEWS की खास पेसकास NEWSनाव में आपके साथ मैं हूँ संदित्युआरी अपनी इस खास करकर में हम हर उस खबर की बात करते हैं जो आपको जानी जरूरी है सभी एह मसलों का बारीकी से विश्लेसर करते हैं और खबरों के पीछे की सच्चाई आप तक कहुंचाते हैं तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं जारखन में जैसे जैसे चुनाओ की तारीख नजदीक आती जा रही है वैसे ही सियासत भी परती जा रही है बात करें जारखन विधान सभा चुनाओ में 81 सीटों का मुकाबला इस बार कुछ ज्यादा ही रोचक हो गया है जारखन में दो चरणों में होने वाले चुनाओ के मद्रेजर बिजेपी ने सबसे पहले 66 उमीदवारों के नामों की घोशना कर दी बाकी सीटे सयोगी दलों के लिए छोड़ी गई है क्या ये फार्मूला NDA दल के लिए कारगर साबित होगा रिपोर्ट देखे बिजेपी ने की 66 उमीदवारों के नामों की घोशना जार्खन विधानसभा चुनाओ 2024 में 80 सीटों को मुकाबला इसबार को ज़्यादा ही रोचक होगा जार्खन में 24 में होने वाले चुनाओ के मद्रे नजर बिजेपी ने सबसे पहले 66 उमीदवारों के नामों की घोशना कर दी विजेपी ने प्रदेश अध्यच बाबुलाल मरांडी धनवार सीट से हाल में विजेपी मुशामल हुए पोवसियम चंपई सुरेन को सराई केला और विधान सभा मिनीता पतिपच्य उमर कुमार बाउरी को चंदन की आयरी सीट से उम्मीदवार बनाया जार्खन पार्टी ने पास सीटों पर उतारे अपने उम्मीदवार वही जार्खन पार्टी भी पास सीटों पर अपने उम्मीदवार उतार चुकी है वहीं 11 सीटों पर राज़त, भागपा, सरीखे, सायोगी दल चनाव लड़ेंगे जल्द ही उनकी ओर से भी उम्मीद्वारों के नामों का ऐलाम कर दिया जाएगा हम साथ से 62 सीटों पर महागडबंधन की मदद करेंगे इट स्वेरिंग पर राज़त सांसुर मनोज जहा ने कहा कि जब 2019 का चनाव यहां हुआ तब हमारी पाटी के राष्ट्री अध्यच यहां थे भारी मन से उन्होंने तब साथ सीटों पर सहमती जताई थी क्योंकि वो बड़े दिलवाले हैं और उन्होंने कहा कि बिजेपी को हटाना लक्ष है हम अपने लक्ष में सफल हुए पर सो शामती पूरवक महाल में बात चीत हुई थी हेवन तो सुरे महा मौझूद थे इस बात पर जोड दिया गया कि हमें मिलकर चुनाव लड़ना है लेकिन कल एक तरफा फैसला लिया गया कहा गया कि साथ सीटे दी जारी हैं जब हम बाद में श्याम को फिर से उनसे मिले जिसे मैं बहुत सुहादरपून नहीं मानता तो सीटे घटा कर तीन से चार कर दी गय हमारी बैठक में तैय हुआ कि हम साथ से बासट सीटों पर महागर बंधन की मदद करेंगे वही जोरखन विधानसमा चुनाओ पर जो एमन सांसद महुआ माजू ने कहा हमारी पार्टी से भी कई नेताओं को ले जाकर उन्हें टिकट दिया गया वे खुद को एक मजबूत पार्टी कहती है लेकिन चुनाओ के समय उन्हें टिकट देने के लिए कोई नहीं मिलता हमा साथ सीचों के लिए सिर्फ इसलिए हमी भरी बोला बाबु यहां बैठे हुए हैं सिंबल भरा हुआ हमारे कैरिडेट्स का हमने विड्रॉ कर लिया सिर्फ इसलिए कि उस विशाल हिर्दय वेक्ती हमारे रास्ट्रिया ज्यक्च का गोल है बीजेपी को आटान और उस गोल म कई विडायक हिलने डूलने लगे हमारा तो एक ही विडायक था मंत्री थे सत्यानां जी कभी इनके बारे में सुना कि यह हिल डोल रहे हैं कोई कलकत्ता में पकड़ा गया कोई कहीं पकड़ा गया तो यह प्रतिबादता थी कि हमने महा गटबंदन को मजबूत करने का काम कि आप सब जानते हैं इंडिविजुली आप लोग मैसेज भी करते हैं कि राज़त का कम से कम 22 जगों पर कम से कम एक ऐसा जनाधार है जहां हम जीत तै करते हैं चाहे हो जेमें के हमारे साथ ही लड़े या कॉंग्रेस के साथ ही लड़े हेमंद जी को मुख्यमंत्री बनाया उसी संदर्व में बार बार हम इस बात को दोहराते हैं कल जी इस बात को लेकर कैं आप से कहा हमारे नेता प्रतिपत्स तेजस्वी जी इंडिया गटबंधन के बनने में भी माती भूमिका थी हमारे राष्ट्य अध्यच लालू जी की हम बीजेपी से पारंपरिक रूप से लरने वाले लोग है हमारी आँख में चवनी कभी नहीं हुई कईयों की हो गई कई इस खेल के माहिर हैं लेकिन राष्ट्य जनता दल ने अपने नेताओं का जेल जाना सुईकार किया ब्रतारना सहना सुईकार किया लेकिन भाजपा के वाशिंग मशीन के आगे नतमस तक होना सुईकार नहीं किया ये है राष्ट्य जनता दल की थाती आज भी जो बिहार के लोग क्योंकि जारखंड और बिहार का एक नसरगी क्रिस्ता है अलग हुआ लेकिन जो बिहार के लोग पारंपरिक रुप से यहां रह रहे थे आज भी उनके लिए विकल्प राष्ट्य जनता दल है एक बड़ी बहुजन आबादी जिसको अपना स्वर चाहिए उसी स्वर का प्रकटी करन था हम आपको जब नेदा प्रतिपाथ दो दफे हम लोग गए बड़ी स्वाहर्दपुन बाचीत हुई परसूदा यह मन जी स्वायन थे सारी बात हुए इस संभावना पे बल दिया गया कि हमें मिल के लगना है और बीजेपी की जो तमाम कोशिश है इडी, सीबिया, आईटी, एलेक्शन, रिगिंग के माध्यम से उसको विराम देना है लेकिन कल एक यूरिलेटरल डिसिजन हुआ जिसमें कहा गया कि साथ छोड़ा जा रहा है शाम तक जब हम दुबारा बातचीत के लिए गया जिसे मैं उतना सौहार्दपुर नहीं मानूगा लेकिन उसमें जो व्यक्ति बातचीत के लिए थे हमारे वरिष्ट नेताओं के साथ हमारे प्रभारी हैं केंद्रिय मंत्री रहें कई बार के विधायक रहें लेकिन थोड़ा कस्ट हुआ इस वारों फिलिष्ट पर जो नामों को देखने हैं ऐसे में कई ऐसे नामों के तल तक आपकी पार्टी विश्वास जी जी हमारी पार्टी से तोड़कर भी बहुत सारे नेताओं को बड़े नेताओं को ले जाया गया और उन्हें टिकट दिया गया और मजिदारबाद तो यह थी कि अपने आपको विश्वा की सबसे बड़ी पार्टी कहते हैं लेकिन जब चुनाओं का समय आता है तो उनको अपने पार्टी में कोई नहीं मिलता है महिलाओं की संक्या वो कहते हैं कि सबसे जादा है तो लोगसबाद चुनाओं में अपने देखा ही किस तरह से तीन महिलाओं को टिकट भाजपा ने दिया और तीनों महिलाओं जेएम कॉंग्रेस और राजत से ले जाई गई थी तो आप इसको लेकर क्या कहेंगे अपने आ अच्छी तैयारी है हमारी जेम्म और बडबंधन की कि बीजेपी इस बार भी सब्ता में नहीं आ पाईगी यह तो तैय है जन्ता ने मन बना लिया है काम को देखते वे कि इस राज्य बने इतने साल हो गया 24 साल इसमें 17-18 साल बीजेपी को मॉका मिला उनके कई मुठ्य मंस करूंगी ने तमाम बाधाओं को पार करके कोविड का जो के समय को भी पार किया कुछ जेल में पांच मैंने उनको रखा गया बिना किसी सबूत के इन सब को पार करते वे उन्होंने जो काम कर दिया है उससे जनता दुबारा उन्हें लाने का मन बना चुकिए चंब क मैंने दोड़ा के सब्सक्शावते राजीष ठाकुरर ने कहा हम सब एक जुठ है जब ढवन्दा में सीप बटवारे पर बाती है तो किसी को क्याद करना पड़ता है उन्होंने आगे कहा विजेटी परवार के सदस्टों को टिकट देकर जन्सवात की राजनीती को दखा रही है उन्होंने दूसरे दलों से विजेटी में शानल हुए निताओं को टिकट दिये हैं जारकर विधान सबर चनाओं के भारती जन्ता पार्टी रट दंधन के उमिद्बारों की पहले सोची जल्द ही जारी की जाएगी हमें लगता है कि अख़बार में आपने तस्वीर नहीं देखी है और जो तस्वीर छपी है वो बया कर रही है कि हम लोग साथ साथ है तो इस तरह की बात नहीं रिवमर हो तो अच्छा है कि हमने उनसे कोई बातचित नहीं की है क्या कहा है उन्हें नहीं देखी अब वो क्या कह रहे हैं मैं नहीं जानता है मैं इतना जानता हूं कि विचार विमर्स हुआ है अच्छे तरीके से हुआ है और निश्चित रूप से जब भी गडबंदन होता है तो सभी लोगों को कुछ न कुछ त्याग करना पड़ता है त्याग और बलिदान के बदोलत ही कोई समझोता होता है और हमें लगता है कि सब लोग अगर इस प्रकार से सोचेंगे तो निश्चित रूप से कहीं कोई दिक्कत नहीं है हम लोग बराबर के लाइज रहे हैं सुरू से रहे हैं इंडिया गडबंदन को महत्पून साथी हैं और हम लोग लागातार जारकंड में भी आपने देखा एक वेक्ति उनके विधायक थे और वो बराबर मंत्री बन करके रहे हैं और उनको पूरा जारकंड सरकार में सम्मान मिला ऐसा नहीं है कि कहीं भी कोई मंच होता था तो एक मंत्री राज़त का, एक मंत्री कांग्रेस का और मंत्री जीमेम के होते थे तो हमें नहीं लगता है कि कहीं कोई इग्नोरेंस की बात है हाँ ये होता है कई बार जब भी कोई समझोते होते हैं तो थोड़ा जादा चाहिए थोड़ा कम चाहिए उसमें कई बार इस तरह की बाते आएंगी हमें नहीं लगता है कि मीडिया में जाने वाली कोई बात है नहीं देखें कुछ नहीं कहना है भारते जंता पार्टी को अगर जामूमों जैसी पार्टी और हम लोगों जैसी पार्टी नहीं रहती तो मिद्वार का अकाल पड़ा हुआ था आपने लिष्ट जो देखा है जो लोग बंसवाज की बात करते थे उन्होंने बाप बेटे को टिकट दिया की नहीं और जामूमों से लेके दिया हमारी बहु को टिकट दिया की नहीं दिया कांग्रेस से ले जाकर के सदस्य को दिया तो टिकट तो इसका मतलब है कि पूरी तरह से वाभाव में थे और निश्चित रूप से हम लोग सबकी मदद करने वाले लोग है निश्चित रूप से हमने ऐसा ऐसा नित्रत वो पैदा किया है जिनके बगयर उनका काम नहीं चलता है आज जो हिमनता इतनी बड़ी बड़ी बाते करते हैं और जो उनके सहारा और खेवनहार बने हुए है उनका भी जन्म कांग्रेस में ही गुआ है तो हमें लगता है जरूरत है बिचारों को तो मदद लेनी चाहिए देखे कांग्रेस एक 80 सीटों पर चुनाव लड़ी है नहीं नहीं बिलकुल देखे जब इंडिया गटबंदन चुनाव लड़ी है और कांग्रेस इंडिया गटबंदन का निर्माता में रही है और जो संस्थापक सदस्चों में से है तो निशित रूप से जब भी कांग्रेस बात करेगी तो एक 80 सीटों की बात करेगी और एक 80 सीटों पर हम चुनाव लड़ी है हमारे कारे करता एक 80 सीटों पर तयारी seruarी है तो निशित रूप से जो भी हमारा इंडिया गटबंदन कावमी दोयार होगा सब लोग साथ मिल के लड़ेगी बहुत जल्द आएगी और जैसे हैं आएगी सबसे पहले एनाई को बताए जाएगा महराष्ट में सीटों के बटवारे को लेकर हलचल थमने का नाम नहीं ले रही है महराष्ट विधान सभा चुनाव को लेकर बीजेपी ने अपने उम्मीद्वारों की पहली लिष्ट जारी कर दी है इसमें पार्टी ने 99 प्रत्यासियों की नाम का एलान किया है विजेपी ने उपन मुख्यमंत्री देवेन फणर्वीष को नागपुर्द अच्छिड पसिम और पार्टी प्रिजिसर्द्धच चंद सेखर वावन पुले को कामठी विधान सभा सीट से चुनावी मैदान में उता रहा है रिपोर्ट देखिए माहराष्ट विधानसभा चुनाओ के लिए रविवार को विजेपी ने निन्न्यान भी प्रत्याशियों की पहली लिस्ट जारी की है इसमें 6 सीटे स्टी और 4 सीटे स्टी के लिए हैं वहीं 13 सीटों पर महिलाओँ को टिकट दिया गया ग्यारा पहली बार चुनाव लड़ेंगे बिप्टी सियम दिवेंद्र फड़ी नाकपूर दच्छुर पश्रम से महराष्ट बिजेपी अध्याच चंदर शेखर बावन कुले को कमाठी सीट से टिकट दिया गया महराष्ट के पूर्वसियम अशोक चानव की बेटी स्रीजया चानव को भोकर और पूर्व केंद्री मंत्री राव साहिब दानवे की बेटे संतोष दानवे को भोकर दनसीर से टिकट मिला विधानसबा अध्यच राहूल नार्विकर को कोलाबसे और नितेश राडे को कांका वली से चुनाव लड़ने के लिए मैदान पर उतारा गया नार्विकर, शिवसेना और न्सीपी विधायकों की सदस्तेता खत्म नहीं करने को लिकर विपच्छ के निशाने पर रहे हैं नितेश राडे मुस्लिम विरोधी बयानों को लिक अर्ववादों में हैं टिकेट मिलने पर प्रत्याशों ने पार्टी का किया धन्यवाद तो वहीं जिन प्रत्याशियों को पार्टी निटिकर देकर चुनाव में उतारा है तो उनका कहना है कि वे अगर चुन कराते हैं तो पूरी इमानदारी के साथ प्रदीश की विकास में सयोग करेंगे वहीं पूने की परवती विधानसवा सीट से टिकट मिलने पर विजेपी नेता माधुरी मिसाल ने कहा मैं पार्टी का धन्यवाद करना चाहती हूँ कि उन्होंने मुझे चौथी बार काविल समस्ते हुए टिकट दिया मैं उनके विश्वांस पर खरी उतरूंगी और हम परवती विधानसवा में जीत हांसल करेंगे इसके साथ ही बेलापूर विधानसवा चेतर से टिकट मिलने पर विजेपी नेता मंदा विजे महातर ने कहा मैं हाई कमान और राजी के मुख्यमंतरी और उप मुख्यमंतरी को तीसरी बार लोगों की सेवा करने का मौका देनी के लिए धन्यवाद देना चाहती हूँ मैं कड़ी महनत करूंगी और अपने जम्मदारियों को पूरा करने की कोशिस करूंगी और घाट को पर पश्विम वधानसवा चेतर से टिकट मिलने पर विजेपी नेता राम कदम ने कहा मुझे ये जम्मदारी देनी के लिए मैं पार्टी हाई कमान का शुक्रिया अदा करता हूँ मैं यहां कई विकास कर रहा हूँ और यहां की लोगों के लिए काम करना जारी रखूंगा और यह बार भी परवती विदानसवा हम लोग बहुमत से जीतेंगे और महायुती में एक परवती होगी जन्दा को देना चाती हूँ उन्होंने दोबार मुझे चून कर लाया भारी वोटों से और काम करने का मुखा दिया इसलिए मैं सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ आने वाले दिनों में जो मेरे अधूरे काम है उसके लिए जन्ता मुझे पूरे सहयोग करेगी यह मैं चाहती हूँ और सबको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं मैं हमारे पालिटी के शिर्ष सनेता आधरणिया नरेंद्र मोदी जी जो देश के प्रभावी प्रधान मंत्री जी है अमिश्या जी, जेपी नड़ा जी और महराश के हमारे आधरणिय देविनर फणनमिश जी इनकी छवी एक भगवान इंसान करके है हमारे प्रांत अध्यक्ष बावनकुले जी इन सभी को दिल से धन्यवाद देता हूँ विगत पंद्रा वर्षों से मेरी चुनाविक शेत्रों में एक और अध्यात्मिक यात्राओं का दोर चला और दूसरी और विकास की यात्रा का दोर चला साड़े पास से छे हजार करोड की प्रोजेक्ट में गहटकोर में लाने में मुझे सफलता मिली काशी अयुद्या केदारनात इस प्रकार की कई यात्राएं हजारों लोगों को कराते समय लोग के मुफ्त ऑपरेशन करना देश का सबसे बड़ा रक्षाबंदन गहटकोर में होता है सबसे उनी मटकी घटकोर में होती है इस प्रकार की कई सारे काम विगत 15 वर्षों से में कर रहा हूं घटकोपर का यात्रा पाइटन महराज सरकार MP सरकार ने भी उसे दोराया यह घटकोपर की जनता की जीत है और इसी विश्वास पर इसी आधार पर फिर से एक बार घटकोप पिछले दिनों ने देखा कि यह चक्षा शुरूर थी कि आपका जो है नाम इस बार बिखाथा पच्रों में ने रिक्लैप किया जाएगा और अब आखिर कर जब नाम रिक्लैप हो किया है क्या है आज कल एक अजिब सा मॉडल बना है कि सुत्रों के आधार पर कहकर कुछ मि के बुनियाद तर्क हिन बाते होती हैं हमने इसके पूर्व भी देखा है और इस बार भी वो साबित हुआ केवल और केवल विकास का मुद्दा है इमानदारी से उनका काम और उनके लिए हमेशा उपलब रहना इन मुद्दो के आधार पर और चुनाओं के समय है अब पद्रा वर्शों से काम करा हूं लोगों को पता है दल के बारे में पता है भारतिये जनता पार्टी के प्रतिय का विश्वास है ऐसी सारी सम्मिश्र बाते हैं आप उसे विकास आगारी कह रहे हम महराष्ट की जनता इन पर विश्वास नहीं करेगी लोग सभा चुना ट्रेलर था पिक्चर अभी बाती है साथी साथ हमेश्रा जिया कर उन से क्या कहते हैं कि यह कहते हैं कि हमें कोई बुख्यमंसी का चेहरा नहीं चाहिए पर दूसरों की बात करें और ही हमारी बात महां विकास अगारी की सिर्फ डिस्कॉशन चाले है जारी है पॉजिटिव ए में चल रहा है नब्भे पसेंट से करता दिसिजन हो चुका है नस पर सेंट की बारी है वो भी हम आपस में लटेंगे पर इनकी तरह नहीं काम करेंगे कि एक तरफ कोई के हमें उती आती है हमें घीन आती है चेहरा देखने सिर्फ होता है हमें कॉंप्रमाइस करना पढ़ रहा है और हमें चाहा कर कुछ और फर चाहा के करूंगे यूजल सिर्फ दिली के फ्रमान होते थे और यह लोगोप हरते है उस थो महाराश्णा की संसुक्तियों को प्रप एघ्डब спाश्जी सिर्फ सक्ना पाली के लिए है और ना सीट को लेकर, ना सीट आलोकेशन को लेकर, ना Candidates को ये बार-गार वो दिली जा रहे हैं कि इनको लगता है दिली से जो अमिर्शाजी कहेंगे बाकी दो पक्ष जो पूटे हुए पक्ष हैं वो भी मानिता देंगे और ताम उसे आधार पर करेंगे पर सच्छा यह है कि महराश्रा की जनता इन लोगों के उपर विश्वास नहीं है लोग सभा चनाव तो इस्ट में गडपत गायकवार का टिकट कटा वे फाइविंग के आरूपी है उनकी पतनी सुल्भा गायकवार कोम्मी द्वार बनाया गया है लिस्ट में महिला प्रत्याश्यों का नाम विशेश रूप से हाइलाइट किया है सुल्भा और स्री जया के अलावा बिजेपी न चिखली से श्वेता विद्याधर महले जिंतुर से मेघना वोडिकर फुलबरी से अनुराधा ताई अतुल चानर नाश्रिक पश्चिम से सीता ताई महिश गिरे बेलापुर से मंदा विजम हैत्रे दहिसर से मनिशा असुक चोधी कोर गाउं से विद्यजग प्रकाश ठाक पारवती से माधुरी, शतीस मिसाल, शियोगाउं से मोनिका राजीव, राजले, श्रीगोंडा से प्रत्वा, पचपुते, कैच से नमिता, मुंदड़ा को टिकट दिया गया इसने चुनाओं में हुआ था बिजेपी को सीटों का नुकसान, बिजेपी ने 2019 के चुनाओं में 152 सीटों पर चुनाओ लड़ा था, उस वक्त की अभिभाचित तशिफ्षेना को 12 सीटे दी गई थी, जबकि बाकी 12 सीटे एंडिये के अन्न साजीदारों को मिली थी, अभी महायती में सीट साजुदारी का पाइनल आपका नहीं आया है, इस्पेशल डेक्स, एन्वी न्यूज बिस्तारी करण वा नए टर्णिल भाउन की न्यू भी रखी इसके साथ ही, उन्होंने आज ये शंकरा नेतर चिकित साले को लोगों को समर्पित किया, रिपोर्ट देखे इस्पताल बुजुर्गों की सेवा करेगा और बच्चों को भी रोषनी देगा, यहां बहुत बड़ी संक्ख्या में अध्यात्मिक और आधुनिकता का संगम है यहां बड़ी को लोगों को काम मिलेगा यहां मेडिकल शौत्रा इंटेंसिफ और प्रैक्टिस कर पाएंगे सपोर्ड व स्टाफ के रूप में भी यहां क्यानीक लोगों को काम मिलेगा इसके साथ ही वारानसी में आरजी शंक्रा नेतर चिकेश साले का उद्खाटन समारों को संबुधित कर आरजी शंक्रा नेतर चिकेश साले के उद्खाटन में मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ ताशी हर दिन बढ़ रही है यहां की कई विकासकार हैं वारानसी और शेतर के अनेकों लोगों के जीवन से अंदकार दूर करेगा उन्हें प्रकास की और ले जाएगा मैं अभी इस रनेतर अस्पताल को देख कर आया हूँ एक प्रकार से यह आध्यात्मिक्ता और आधुनिक्ता का संगम है यह अस्पताल बुजुर्गों की भी सेवा करेगा और बच्चों को भी नई रोशनी देगा यहां बहुत बड़ी संग्या में गरीबों को मुप्त इलाज मिलने वाला है यह नेत्र अस्पताल यहां के युवाओं के लिए रोजगार के भी नए आउसर लेकर आया है यहां मेडिकल कॉलेजों के छात्र इंटरंसिप कर पाएंगे प्रैक्टिस कर पाएंगे सपोर्ट स्टाप के तौर पर भी यहां के अनेकों लोगों को काम मिलेगा साथियों संकरा आई फांडेशन के इस नेक काम से जुड़ने का इसके पहले भी मुझे आउसर मिला है आरजे संकराई हास्पिटल के उदगाटन समारों में मुख्यतिती के रूप में पस्तित दुनिया के सबसे लोक्त्री राजनिता भारत के सश्वी प्रधान मंत्री आदणियसी नरेंदर मोदी जी जगदगुरु संकराचार्य पूझे स्वामी विजेंदर सर्शुती जी मराज उत्तर प्रदेश की मानने राज्यपाल सिमती आनंदी वेन पतेल जी उत्तर प्रदेश सासन के उपमुख्य मंत्री और स्वास्ते मंत्री सिब्रजेश पाठक जी संकर आई फौंडेशन से जुड़ेवे सभी प्रधादिकारी गर्ण और आज की इस समारों के सैभागी बन रहे देश से दुनिया से और कासी के भी सभी उपस्तित मानू हो मैं उत्तर प्रदेश वास्यों की ओर से कासी वास्यों की ओर से आधने प्रधान मंत्री जी का जिनकी पेणा से कासी के सेवा के और विकाज के सभीहान में एक नई कड़ी पुना जुड़ी है इस होसर पर मैं उन सब का अब सब की ओर से आधने प्रधान मंत्री जी का हिर्दे से मैं स्वागत करता हूँ अविनंदन करता हूँ मैं आभारी हो जगत गुरु संकराचारे पुज़े स्वामी विजेंदर सर्श्वती जी महराज का जिनके आश्रिवाद से संकर आई हॉस्पिटल फाउंडेशन की ओर से उत्तर प्रदेश में संकर आई हॉस्पिटल की इस दितिय साखा का सुभारंब आज प्रधान मंत्री जी के उत्गाटन के साथ ही कासी में आज होने जा रहा है संकर आई हॉप फाउंडेशन देश के अंदर नेत्र रोग्यों को एक नया जीवन देने का एक प्रतिश्थित अभ्यान है इसी के साथ प्रधार मंत्री मोदी ने कहा कि आज ये शंकर नेत्र अस्पताल वारानेशी और अस्चेतर कैनेक लोगों के जीवन से अंधिकार दूर करेगा उन्हें प्रकास के ओर ले जाएगा ये इस्पताल वुजुर्गों की भी सेवा करेगा और बच्चों को भी रोशनी देगा यहां बहुत बड़ी संख्या में गरीवों को मुक्तलाज मिलने वाला है ये श्पताल यहां की वाउं के लिए रोजगार के ओसर लेकर आया है इस्पेशल डेक्स एनबी न्यूज न्यूजनाव में मेरे साथ बसी तना ही आप देखते रहिए एन वी न्यूज नमस्कार